Hello friends, welcome back to my channel Divya pregnancy help. I hope आप सब बहुत अच्छे से हैं और आपकी गर्भ अवस्था बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज हम बात करेंगे प्रेगनेंसी के नौवें महीने के बाद आपके प्राइवेट पार्ट से यूरिन या फिर वाइट डिस्चार्ज आता है तो वो कैसे पहचाने कि वो यूरिन है या फिर पानी की थैली से पानी लीक हो रहा है, यानी कि पानी की थैली फट चुकी है और अब आपकी डिलीवरी 48 घंटों में हो जाएगी। क्योंकि जब पानी की थैली फट जाती है तो 24 घंटे में डॉक्टर डिलीवरी करवा देता है, क्योंकि आपको लेबर पेन एक से दो घंटे के बाद उठना शुरू हो जाते हैं। अब बहुत सारी महिलाएँ बहुत सारी गलती कर देती हैं इसे पहचानने में कि ये पानी की थैली फट चुकी है या फिर यूरिन है। तो आपको ये वीडियो पूरी वॉच करनी है, क्योंकि प्रेगनेंसी का जब नौवां महीना स्टार्ट हो जाता है तो डिलीवरी आपकी कभी भी हो सकती है। डिलीवरी कभी रात या दिन नहीं देखती। जब डिलीवरी होनी होती है तभी आपको लेबर पेन शुरू हो जाता है या ब्लीडिंग हो जाती है या हल्की सी स्पॉटिंग आएगी या फिर आपको जो लेबर पेन होते हैं बहुत तेज़ तेज़ उठना शुरू हो जाएंगे। और लास्ट एक सबसे बड़ा सिम्टम होता है कि पानी की थैली फट जाना। अब ये पानी की थैली फट जाना होता क्या है? कई महिलाएं ऐसी हैं जो कि घर में अकेली रहती हैं, उनके साथ कोई बड़ा बताने के लिए, गाइड करने के लिए नहीं होता, तो उन्हें ये चीज़ें नहीं पता होती और वो ये सब देखकर एकदम से डर जाती हैं। तो उनके लिए वीडियो मोस्टली है, क्योंकि देखिए फर्स्ट जब प्रेगनेंसी होती है बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जिसके बारे में हमें पता नहीं होता। तो वीडियो को आपने पूरी वॉच करना है बिना स्किप, क्योंकि हर एक चीज़ जानना आपको बहुत ज़रूरी है। क्योंकि पानी की थैली जब फटती है तो आपको वेट नहीं करना होता है, सीधा डॉक्टर के पास जाना चाहिए, क्योंकि डिलीवरी आपकी चार से पाँच घंटे में या दो से तीन घंटे में या जाते ही हो सकती है, क्योंकि कभी भी लेबर पेन आ सकता है। तो आपको वेट नहीं करना कि लेबर पेन उठेगा तब हम हॉस्पिटल जाएंगे। जैसे ही आपको प्राइवेट पार्ट से पानी डिस्चार्ज होता दिखे तो आप सीधा हॉस्पिटल जाएं। आप पहली बात तो पहले पहचाने ये है क्या, क्योंकि जब नौवां महीना स्टार्ट होता है बच्चा हेड डाउन पोजीशन करना शुरू करता है, बच्चा पेल्विक्स में आना शुरू करता है, तो उससे आपके यूट्रस पे जोर पड़ता है और जब यूट्रस पे जोर पड़ता है तो जो आपके यूरिन ब्लेंडर होता है उसके ऊपर प्रेशर पड़ता है, जिस कारण आपको बार बार यूरिन की प्रॉब्लम नौवें महीने में बढ़ जाती है। आप बार बार यूरिन जाते हैं और ऐसा लगता है कि अभी भी मुझे यूरिन आ रहा है, और ये प्रॉब्लम जब डिलीवरी होने वाली होती है तो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ये भी एक साइन होता है कि डिलीवरी होने वाली है जब आपको बार बार यूरिन आए। आप रात में भी सो रहे हो लेकिन उठ उठ के यूरिन जा रहे हो, बार बार यूरिन जा रहे हो, तो ये भी एक साइन होता है कि डिलीवरी आपकी एक से दो दिन में हो जाएगी, क्योंकि बच्चा बहुत ज़्यादा पेल्विक्स में आना शुरू कर दे रहा है और यूरिन पे जो ब्लेंडर होता है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है, जिस करके यूरिन पे कंट्रोल नहीं होता, बार बार यूरिन जाते हो बट फिर भी लगता है कि नहीं दोबारा जाना पड़ेगा। तो अगर ऐसा कोई संकेत आपको लगता है कि पहले के अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा यूरिन आ रहा है तो ये एक साइन है कि आपकी डिलीवरी अब कुछ ही दिनों में या कुछ ही एक या दो दिन लग सकते हैं, तीन से चार दिन भी लग सकते हैं, हो जाएगी। ये भी एक सबसे बड़ा संकेत होता है।
अब पानी की थैली जब फटती है तो उसको कैसे पहचानें? आपको अगर लगता है कि आपकी पानी की थैली फट गई है, क्योंकि जब यूरिन आता है तो थोड़ा सा यूरिन आया रुक गया, लेकिन जब पानी की थैली फटती है ना तो आपको लेबर पेन नहीं आएगा कि कोई लेबर पेन आया, सीधा आपके प्राइवेट पार्ट से पानी ही आएगा और वो पानी थोड़ा सा हल्का सा, उसमें कोई स्मेल नहीं होगी, कोई भी स्मेल नहीं होगी, थोड़ा सा वो वाइट वाइट सा होगा और उसको देखकर आपको डरना नहीं है। आपने पहले देखना है कि वो यूरिन है या फिर पानी की थैली से वाकई में पानी मतलब डिस्चार्ज हो रहा है। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले तो अपने यूरिन करने जाना है, यूरिन पास करने जाना है, अच्छे से आप यूरिन पास करके आओ और उसके बाद हल्का सा पेट के निचले हिस्से पे ऐसे हाथ पकड़ के प्रेस करो। आप महसूस करो कि आपको अब यूरिन आ रहा है, यानी कि अब डिस्चार्ज आ रहा है। तो अगर मतलब यूरिन, अगर यूरिन होगा तो वो रुक जाएगा, लेकिन अगर वो यूरिन नहीं होगा, वो पानी की थैली से जो एमनियोटिक फ्लूइड है वो फ्लूइड होगा, यानी कि जो तरल होता है एमनियोटिक, वो लीक हो रहा है, तो वो रुकेगा नहीं, वो आएगा। और आपको समझ आना है कि अब ये पानी की थैली आपकी फट चुकी है, पानी की थैली के अंदर ही बच्चा रहता है। अगर पानी की थैली फट जाती है तो डॉक्टर को डिलीवरी 24 घंटे में आपकी करवानी होती है, तो आपको देर नहीं करनी चाहिए, सीधा हॉस्पिटल जाना चाहिए, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे केस होते हैं कि महिलाएं वेट करती हैं कि लेबर पेन आएगा तब हम हॉस्पिटल जाएंगे, पहले नहीं जाएंगे। तो कई बार क्या होता है, जब पानी की थैली से पानी फट जाता है ना, पानी लीक होना शुरू हो जाता है, यानी कि डिस्चार्ज होना शुरू हो जाता है, तो बच्चे का डर रहता है कि बच्चा कई बार पॉटी ना कर दे। अगर वो पॉटी कर देता है मम्मी के पेट में तो उससे क्या होता है, बच्चे की सांस ली और बच्चे ने सांस ली और बच्चे के सांस के साथ अगर वो पदार्थ मुंह में चला गया सांस के साथ, तो वो उसकी जान के लिए भी खतरा होता है। तभी ये रिस्क मत लेना। कभी भी पानी की थैली से आपको लगता है प्राइवेट पार्ट से पानी आ रहा है तो हॉस्पिटल जाएं, वेट ना करें। इसको पहचानने के लिए, कंफर्म करने के लिए कि ये पानी की थैली से पानी ही है, एमनियोटिक फ्लूइड है, तो आप सैनिटरी पैड यूज़ कर सकते हो। आप अंडरवेयर पाएँ, सैनिटरी पैड लगाएं और उसके बाद देखिएगा कि अगर देखिए यूरिन हुआ तो कुछ टाइम आएगा वो ठीक हो जाएगा, लेकिन प्राइवेट पार्ट से अगर पानी आ ही जा रहा है और आपको खुद को फील हो रहा है कि कुछ अलग सा डिस्चार्ज हो रहा है और उसमें स्मेल नहीं है, तो यानी कि अब आपकी डिलीवरी होने वाली है, आपको हॉस्पिटल जाना चाहिए, देर बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। मैं हर एक वीडियो में आपको कहती हूँ कि जब नौवां महीना स्टार्ट होता है ना, तब भी अपने साथ किसी ना किसी को ज़रूर रखो, अपने मम्मा को या आपके घर में जो भी सिस्टर, भाभी जो भी हो। अकेला नौवें महीने के बाद कभी भी नहीं रहना चाहिए, क्योंकि लेबर पेन कभी भी उठ सकता है, ये बताकर नहीं आता है। अकेले रहोगे तो ये चीज़ देख के आप डर जाओगे। हस्बैंड साथ में हो हमेशा, क्योंकि कभी भी पेन आएगा तो आपको कोई होगा साथ में लेके जाने के लिए हॉस्पिटल, ताकि देर ना हो। बहुत सारे केस में ऐसा देखा जाता है कि बच्चे ने पॉटी कर देते हैं और जिससे बच्चे की जान पे खतरा हो जाता है। माँ के लिए भी नॉर्मल डिलीवरी के स्कोप ख़त्म हो जाते हैं, डॉक्टर को सी सेक्शन करना पड़ता है उस टाइम पे। इसलिए देर नहीं करनी है, क्योंकि नौवां महीना जब स्टार्ट होता है ना तो बच्चा यूरिन करने स्टार्ट कर देता है।
तो जब आपके प्राइवेट पार्ट से डिस्चार्ज उठना मतलब निकलना शुरू होता है तो जो लेबर पेन के हार्मोन्स होते हैं वो भी रिलीज होना शुरू हो जाते हैं। जब प्राइवेट पार्ट से पानी आता है तो तीन से चार घंटे में आपको धीरे धीरे लेबर पेन उठना शुरू हो जाता है। जैसे पीरियड्स वाला पेन होता है ना, वो पेन भी उठना शुरू हो जाता है। कई बारी थोड़ा सा लेट उठना शुरू होता है, कई बारी जल्दी शुरू होता है। तो जब भी पानी की थैली फटे, वेट ना करें कि लेबर पेन आएगा तो हम जाएंगे, आप डॉक्टर के पास जाएं, डॉक्टर आपका चेकअप करेंगे और आपका टेस्ट करके वो बताएंगे कि कितनी देर में डिलीवरी होगी। तो वेट नहीं करना है। दूसरा, बहुत सारी महिलाएं और क्या गलती करती हैं, वो ये सोचती हैं कि जब तक लेबर पेन नहीं आएगा, ब्लीडिंग नहीं आएगी, हम हॉस्पिटल नहीं जाएंगे, ये तो सिर्फ पानी है। तो देखिए, बच्चा पानी की थैली के अंदर होता है और अगर वो देखिए लीक होना जब शुरू होता है, डिस्चार्ज होना शुरू होता है, तो उसकी क्वांटिटी धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाती है। और पानी की थैली के अंदर से अगर पानी ख़त्म हो गया तो बच्चा सांस नहीं ले पाएगा, और आप खुद समझदार हो, अगर बच्चा सांस नहीं ले पाएगा तो उसकी जान पर बात आ जाती है। तो इसीलिए आपको वेट नहीं करनी है। अगर ये बात आपने गांठ बांध दी ना कि जब भी वाटर ब्रेक हो हॉस्पिटल जाना ही जाना है, तो आपकी डिलीवरी नॉर्मल ही होगी, क्योंकि जब वाटर ब्रेक होता है तो मोस्टली महिलाओं की नॉर्मल डिलीवरी होती है। लेकिन अगर आप देर कर देते हो, बच्चा पॉटी कर देता है पेट में या पानी की थैली से पानी खत्म हो जाता है, तब आपका सी सेक्शन हो सकता है और कई बार बच्चे की जान पर भी बात आ सकती है। तो ये रिस्क ही है, तो इसको ज़्यादा रिस्क में मत कन्वर्ट करिएगा। आपको थोड़ा बहुत भी लगता है प्राइवेट पार्ट से ये मतलब वाटर ब्रेक हो रहा है तो हॉस्पिटल जाओ। अब बहुत सारी महिलाएं बोलती हैं कि वाटर तो ब्रेक हो चुका है बट ग्रीन ग्रीन सा कुछ प्राइवेट पार्ट से आ रहा है। तो देखिए, अगर आपको ऐसा लगता है आप सैनिटरी पैड यूज़ कर रहे हो और उस टाइम पे जब ये होता है ना कि सैनिटरी पैड यूज़ कर रहे हो, अगर आपके प्राइवेट पार्ट से हल्का सा ग्रीन या ब्राउनिश कुछ पदार्थ बाहर आता है तो यानी कि बच्चे ने पेट में पॉटी कर दी है, अब प्रेगनेंसी रिस्की हो गई है, अब आपको हॉस्पिटल जाना चाहिए। ऐसा तभी होता है जब मदर्स क्या करती हैं कि वाटर ब्रेक हो चुका है और वो वेट करती हैं लेबर पेन आने की। लेबर पेन तो नहीं आता बट बच्चा पेट में पॉटी कर देता है, तो वो रिस्की प्रेगनेंसी हो जाती है। उस टाइम पे वेट नहीं करना है, फिर आपको हॉस्पिटल जाना है तुरंत, क्योंकि अगर देखिए ज़्यादा देर करते हो तो आपकी जान पर भी बात आ जाती है और बच्चे की जान पर तो आ ही जाती है। तो जैसी वाटर ब्रेक हो, मेरा तो सिर्फ यही कहना है कि तुरंत आप हॉस्पिटल जाएं। सबसे पहले अपने जो भी जिन डॉक्टर से आपका ट्रीटमेंट चल रहे हैं नौवें महीने में, उनका कॉन्टैक्ट नंबर रख के सीधा उन्हें फ़ोन करें और उनसे बात करें और उनसे फिर जाके अपॉइंटमेंट लें और उनसे विजिट करें, क्योंकि डिलीवरी के कुछ ही टाइम रह जाता है ये जब वाटर ब्रेक होता है। ठीक है, अब देखिए वाटर ब्रेक होगा और आप जब सैनिटरी पैड लगा के जाओगे हॉस्पिटल तो डॉक्टर को भी जज करने में आसानी हो जाती है कि ये यूरिन है या फिर वाटर ब्रेक हुआ है, क्योंकि यूरिन की कंसिस्टेंसी अलग होती है और वाटर ब्रेक की कंसिस्टेंसी अलग होती है। वाटर ब्रेक एकदम से बहुत सारा पानी आपके प्राइवेट पार्ट से डिस्चार्ज होगा, वो वाटर ब्रेक होता है, और यूरिन की जो कंसिस्टेंसी होती है वो थोड़ी पतले वे में होती है और वो थोड़ा सा ही लिमिट तक आएगा, उसके बाद रुक जाएगा। लेकिन वाइट डिस्चार्ज जब पानी की थैली से पानी फट जाती, पानी की थैली फट जाती है तो पानी आप मतलब प्राइवेट पार्ट से पानी आपको कंटिन्यूसली आएगा। ठीक है, वो रुकेगा नहीं, थोड़ी देर रुकेगा फिर शुरू हो जाएगा, थोड़ी देर रुकेगा फिर शुरू हो जाएगा। यानी कि अब आपका जो पानी की थैली में पानी है वो खत्म हो रहा है, तो देर नहीं करनी है, आप सीधा हॉस्पिटल जाओ, क्योंकि बच्चा तभी सांस ले सकता है, ऑक्सीजन लेवल उसको तभी जाएगी जब पानी की थैली के अंदर पूरा पानी होगा। अगर वो थोड़ा बहुत भी कम हुआ तो नॉर्मल डिलीवरी में और आपकी प्रेगनेंसी में वो रिस्की हो जाता है।
ठीक है, तो आई होप आपको अच्छा अच्छी लगी होगी ये वीडियो। अगर वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पिंग और अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा प्रेग्नेंट महिलाओं के साथ, क्योंकि नौवें महीने में ये संकेत अगर आपको दिखते हैं तो नॉर्मल डिलीवरी के स्कोप बढ़ जाते हैं, आपको वेट नहीं करने, सीधा अपने हॉस्पिटल जाना है। तो मिलती हूँ किसी नए टॉपिक में किसी नई वीडियो के साथ, तब तक अपना पूरा ध्यान रखिए। बाय बाय।